अब समझिए कुछ यौगिकों के Bond formula और electron dot formula. जैसे देखिए, ये है सबसे पहले, इसका नाम है नाइ-, नाइट्रस ऑक्साइड। हास्य गैस सुना होगा आपने, हास्य गैस, लाफिंग गैस। इसको सूंघने से हँसी आती है, इसलिए इसको लाफिंग गैस कहते हैं। ये वही सूत्र है। क्या नाम है? Nitrous oxide. देखिए इसमें नाइट्रोजन के दो परमाणु हैं, इस तरीके से देख लें। स्ट्रक्चर बनाने के लिए दो बातों का ध्यान रखें, एक तो परमाणु एक दूसरे से बराबर दूरी पर हों, तो देखिए नाइट्रोजन नाइट्रोजन इतनी दूर है तो लगभग इतनी दूर ही ऑक्सीजन हो। इसमें दो नाइट्रोजन परमाणु एक ऑक्सीजन से है। आपको मालूम है नाइट्रोजन के बाहरी सेल में कितने होते हैं? पाँच इलेक्ट्रॉन, और ऑक्सीजन के बाहरी कोष में छह इलेक्ट्रॉन। तो आप ये देखिए, अगर हम इन दोनों में तीन तीन इलेक्ट्रॉन की साझेदारी कर दें तो इसके मान लो आपने इस तरीके से पाँच इलेक्ट्रॉन क्रॉस वाले बनाए इस नाइट्रोजन परमाणु के, दो ये रे और तीन ये रे साझेदारी कर रहे हैं, तो इसके भी पाँच होंगे, तो पाँच इसके ऐसे समझ लीजिए, दो इलेक्ट्रॉन ये रहे। समझ आ गया? इसके बाहरी कोष में आप फिर क्रॉस वाले दिखा सकते हैं, क्योंकि इधर सिरे पे है क्रॉस वाला और इधर सिरे पर है। चाहो तो आप इस तरीके से स्टार बना सकते हैं इसके साथ में छह इलेक्ट्रॉन इस तरीके से। तो आप देख रहे हैं नाइट्रोजन के बीच में तो ट्रिपल बॉन्ड है, अर्थात नाइट्रोजन के दोनों परमाणुओं के अष्टक पूरे हैं और इसके पास अष्टक पूरा होने के लिए एक इलेक्ट्रॉन पेयर की आवश्यकता है। तो जहाँ इस तरह की व्यवस्था होती है कि एक के पास अपना पूर्ण अष्टक होता है और दूसरे के पास अष्टक पूरा करने के लिए एक इलेक्ट्रॉन पेयर की आवश्यकता है, तो वहाँ कौन सा बंध लगता है? हैं? कौन सा बंध लगता है वहाँ पर? कोऑर्डिनेट बॉन्ड लगता है। इसका मतलब देखिए इनका अष्टक इस तरीके से पूरा हो गया, इसका अष्टक इस तरीके से पूरा हो गया, इसके पास दो इलेक्ट्रॉन की कमी है, तो ये अपना ये पेयर इसको भी दे देगा, अर्थात कोऑर्डिनेट बॉन्ड से जुड़ जाएगा। तो इसकी जो बॉन्ड स्ट्रक्चर होगी, नाइट्रोजन से ये दो परमाणु ट्रिपल बॉन्ड द्वारा जुड़े हुए हैं और ये ना, इस नाइट्रोजन से ऑक्सीजन परमाणु कोऑर्डिनेट बॉन्ड के द्वारा जुड़ा हुआ है। बना लीजिए स्ट्रक्चर जल्दी। अब यहाँ पर देखिए, ये है नाइट्रिक ऑक्साइड NO, ये डाइमर होता है और ये और ये N two O two, इसको अगर हम दो से गुणा कर दें तो एन टू ओ टू ही बनेगा, डाइमर होता है। इसमें बिल्कुल इस तरह की ही संरचना होती है कि आप देखिए नाइट्रोजन के दो परमाणु से ऑक्सीजन के दो परमाणु जुड़े हुए होते हैं। नाइट्रोजन के बाहरी सेल में पाँच इलेक्ट्रॉन और ऑक्सीजन के बाहरी सेल में छह इलेक्ट्रॉन होते हैं। अब ये देखिए आप कि ऑक्सीजन के ये छह इलेक्ट्रॉन इस तरीके से दिखा रहे हैं हम, मान लीजिए इसके भी और इसके भी ये छह इलेक्ट्रॉन। नाइट्रोजन के बाहरी सेल में होते हैं पाँच इलेक्ट्रॉन। ऐसे समझिए दो दो चार और एक से कर दीजिए साझेदारी। इसके आप ठोस दिखा दीजिए, दो दो चार और एक पाँच। आप देखेंगे अगर ऑक्सीजन और नाइट्रोजन दो दो इलेक्ट्रॉन की साझेदारी करें इस तरीके से, तो इस ऑक्सीजन परमाणु का अष्टक पूरा हो गया। ये दोनों इस तरीके से दो दो इलेक्ट्रॉन की साझेदारी करें तो इसका अष्टक पूरा हो गया। आप देखेंगे इस नाइट्रोजन के हम कैसे दिखा रहे हैं, गोल खोखले पाँच हैं, दो दो चार एक पाँच। इस नाइट्रोजन के गोल ठोस दो दो चार एक पाँच, दोनों के अष्टक पूरा हो गए। तो इस तरह देखिए इस नाइट्रोजन का अष्टक पूरा हो गया और यहां पर देखिए इसका अष्टक पूरा हो गया। चार दो छह दो आठ, चार दो छह दो आठ। बॉन्ड स्ट्रक्चर बनेगी ऑक्सीजन नाइट्रोजन नाइट्रोजन ऑक्सीजन, दोनों नाइट्रोजन से दोनों ऑक्सीजन परमाणु डबल बॉन्ड के द्वारा, यानी दो दो इलेक्ट्रॉन की साझेदारी हो रही है, और नाइट्रोजन परमाणुओं में आपस में एक एक इलेक्ट्रॉन की साझेदारी तो सिंगल बॉन्ड द्वारा। ये इसकी बॉन्ड स्ट्रक्चर है। देखते रहे ध्यान से और जल्दी करते रहे। किसकी है ये? नाइट्रिक ऑक्साइड की, डाइमर है। तो देखिए मैं इसको यहां से खत्म कर देता हूं। अब यहां देखिए NO2 या N2O4, सबसे पहले आप इसका देखें N2O3, इसको या तो नाइट्रोजन ट्राइऑक्साइड या डाइनाइट्रोजन ट्राइऑक्साइड। इस पर आइए, इसमें देखिए नाइट्रोजन के दो परमाणुओं से ऑक्सीजन के परमाणु कितने हैं, तीन जुड़े हुए हैं। कैसे करेंगे?
जल्दी जल्दी स्ट्रक्चर बनाते रहिए, आप देखेंगे इसी में मैं समझा सकता हूं। देखिए यहाँ नाइट्रोजन के दो हैं और ऑक्सीजन के तीन हैं। अब नाइट्रोजन से कोई से किसी भी दोनों में से किसी भी नाइट्रोजन परमाणु से एक ऑक्सीजन परमाणु जोड़ दीजिए। कैसे जोड़ेंगे ऑक्सीजन परमाणु? ऑक्सीजन के बाहरी सेल में कितने होते हैं? छह। इन दोनों नाइट्रोजन जिससे भी जोड़ेंगे उनका अष्टक पूरा है और ऑक्सीजन के पास एक इलेक्ट्रॉन पेयर की आवश्यकता होगी। तो ऐसी स्थिति में क्या होगा? नाइट्रोजन अपना एक पेयर दे देगा। किसको? उस ऑक्सीजन को। तो जब एक पेयर देगा तो कौन सा बॉन्ड लगेगा? उपसहसंयोजक बंध। जैसे वहां जहां पर भी ये व्यवस्था है कि एक तत्व के पास अपना पूर्ण अष्टक है और दूसरे के पास दो इलेक्ट्रॉन अर्थात एक पेयर की आवश्यकता है, तो वहां पर कोऑर्डिनेट बॉन्ड बनेगा, उपसहसंयोजक बंध। तो देखिए नाइट्रोजन ट्राइऑक्साइड है ये, इसकी स्ट्रक्चर इस तरीके से कि ऑक्सीजन नाइट्रोजन नाइट्रोजन ऑक्सीजन, दो नाइट्रोजन दो ऑक्सीजन हो गए और तीसरा ऑक्सीजन इस तरीके से इनको बना दीजिए। देखिए इसके बाहरी कोश में छह इलेक्ट्रॉन होते हैं तो दो दो इलेक्ट्रॉन की यहां पर कर दीजिए साझेदारी, इसके साथ एक एक इलेक्ट्रॉन की साझेदारी करिए। हम ऑक्सीजन के क्रॉस वाले बना रहे हैं, इसके भी और इसके भी। यहां पर देखिए इस नाइट्रोजन के पांच इलेक्ट्रॉन गोल ठोस, दो दो चार एक पांच। इस ऑक्सीजन, इस नाइट्रोजन के गोल हैं, खोखले हैं, दो ये रहे और दो ये रहे और एक ये रहा। हमने गलती से क्रॉस का बना दिया था, गोल खोखला बना दीजिए। अब आप देखिए इसका अष्टक पूरा हो गया। इन सर्किल को, चाहे वो डार्क सर्किल हो या डॉटेड सर्किल हो, इनका और कोई औचित्य नहीं है। केवल आपको ये समझाने का प्रयास किया जा रहा है कि देखिए ये जो सर्किल है इसमें जो भी तत्व है उसके इस तरीके से बाहरी सेल में इलेक्ट्रॉन पूरे हो रहे हैं। अष्टक पूरा हो रहा है इन दोनों का। आप यहाँ देखिए इसका अष्टक पूरा हो रहा है, इसका अष्टक पूरा, चाहे डॉटेड सर्किल हो चाहे डार्क सर्किल हो, केवल ये समझाने का औचित्य है। दोनों नाइट्रोजन के अष्टक पूरे हो रहे हैं। यहाँ पर ऑक्सीजन में देखिए कितने बाहरी सेल में होते हैं, छह। अब इसका अष्टक पूरा है तो ये क्या करेगा, एक पेयर इसका इसको दे देगा अपना, हैं? अगर दस हो रहे हैं तो वो गलत हो रहे हैं। कहाँ पर हो रहे हैं दस? तो ये हमने मिटाए नहीं, मिटा के आएँगे जब ही तो शेयर करेंगे। दो चार छः दिखा रखे थे, तो जब यहाँ शेयर करें तो उनको यहाँ से मिटा देना चाहिए था। समझ आ गया? तो देख लीजिए सबके वो। तो ये हो गया इसका इलेक्ट्रॉन बिंदु सूत्र। अब जैसे जैसे आपने इसका इलेक्ट्रॉन बिंदु सूत्र बनाया है, ऐसे ही आप क्या करिए, उसका Bond formula कर दीजिए। देखिए ऑक्सीजन, नाइट्रोजन, नाइट्रोजन, ऑक्सीजन और ऑक्सीजन, इन दोनों के बीच में डबल बॉन्ड है, इसके बीच में कोऑर्डिनेट बॉन्ड है और ये सिंगल बॉन्ड है। ये उसका Bond formula है। नोट करिए जल्दी और ऊपर आइए। अब देखिए ये था डाई नाइट्रोजन ट्राइऑक्साइड या नाइट्रोजन ट्राइऑक्साइड। अब आप समझिए N two O four di nitrogen tetraoxide, यानी हम इसको नाइट्रोजन टेट्राऑक्साइड भी कह सकते हैं। दोनों ही नाम ठीक हैं। इसमें क्या है, नाइट्रोजन के दो परमाणुओं से ऑक्सीजन के कितने हैं, चार। तो आप ये जो स्ट्रक्चर है इस स्ट्रक्चर में जोड़ सकते हैं। एक जैसे तीसरा यहां जोड़ा था तो चौथा आप यहां जोड़ दीजिए कोऑर्डिनेट बॉन्ड के द्वारा, बिल्कुल यही स्ट्रक्चर हो जाएगी। देखिए किस तरीके से ये ऑक्सीजन, नाइट्रोजन, नाइट्रोजन, ऑक्सीजन, एक ऑक्सीजन ये उसी बराबर दूरी पर बनाए, बराबर लंबाई चौड़ाई में बनाए। देखिए नाइट्रोजन के चार परमाणु, दो परमाणु हैं, ऑक्सीजन के चार परमाणु हैं। ऐसे ही कर दीजिए आप, दो, दो, चार और दो के साथ कर दीजिए साझेदारी। इसका भी इसी तरीके से दो, दो, चार और दो के साथ कर दीजिए साझेदारी। नाइट्रोजन के पास पास आ रहे हैं तो एक को अंतर करने के लिए गोल खोखला बनाया है तो एक को गोल ठोस बना दीजिए। इस नाइट्रोजन के दो और एक एक से कर दीजिए साझेदारी। यहां देखिए इसका अष्टक पूरा हो गया, इसका अष्टक इस तरीके से पूरा हो गया, इसके नाइट्रोजन के अष्टक पूरा हो गया, इस नाइट्रोजन का अष्टक पूरा हो गया। यहां देखिए इस ऑक्सीजन के अपने छह इलेक्ट्रॉन ये हैं, इस ऑक्सीजन के छह इलेक्ट्रॉन ये हैं।
इनको भी अपना अष्टक पूरा करना है। तो ये जो नाइट्रोजन का तो अष्टक पूरा है, इसको दो इलेक्ट्रॉन की आवश्यकता है, तो यहाँ पर इन दोनों के बीचों बीच कर देंगे, अर्थात कोऑर्डिनेट बॉन्ड से जोड़ देंगे। ये अपना एक पेयर इसको दे देता है इस तरीके से। जो बॉन्ड फार्मूला होगा वो इस तरीके से nitrogen oxygen nitrogen nitrogen oxygen oxygen oxygen, ये डबल बॉन्ड से जुड़े हुए हैं, ये कोऑर्डिनेट बॉन्ड से जुड़े हुए हैं। अब देखिए, यदि किसी बुक में ये स्ट्रक्चर अगर ऐसे बना दी है कि नाइट्रोजन नाइट्रोजन, ठीक है, और ऐसे और ऐसे इस तरीके से या ऐसे कर दें हम, और ये डबल बॉन्ड हो गए ऑक्सीजन, तो ये स्ट्रक्चर भी गलत नहीं है, ये भी ठीक है बिल्कुल। कारण आप देखिए, नाइट्रोजन नाइट्रोजन के बीच में सिंगल बॉन्ड है, यहाँ पर भी सिंगल बॉन्ड है, अर्थात एक एक की साझेदारी हो रही है। एक ऑक्सीजन परमाणु, ये एक इधर का इधर का जुड़े हुए हैं किससे, डबल बॉन्ड से, उसमें भी, और दो जुड़े हुए हैं कोऑर्डिनेट बॉन्ड से, तो इससे कोई फर्क नहीं पड़ता है, बंधों की संख्या वो ही है, केवल क्या है स्ट्रक्चर बनाने में थोड़ा सा अंतर है। लेकिन अगर आप ऐसी बनाते हैं स्ट्रक्चर, तो इलेक्ट्रॉन बिंदु सूत्र भी इसी तरह का बनाए, ठीक है ना, ऐसे ही इसी साइड में करके। ये है समझाने का कारण, नोट करिए जल्दी। अब आइए नाइट्रोजन पेंटाऑक्साइड या डाइनाइट्रोजन पेंटाऑक्साइड। इसमें देखिए नाइट्रोजन के दो परमाणुओं से ऑक्सीजन के कितने जुड़े हुए हैं, पाँच परमाणु। इसको बनाएँगे स्ट्रक्चर को कैसे कि oxygen nitrogen oxygen nitrogen oxygen, ऊपर इस नाइ-, दोनों नाइट्रोजन के एक एक ऊपर या नीचे दोनों से आप जोड़ सकते हैं। अब देखिए ऑक्सीजन के आप क्रॉस के बना दीजिए, दो दो चार और दो छह, दो दो की करा दीजिए इनके बीच में साझेदारी। इसमें दो और एक ही करा दीजिए साझेदारी। इसमें देखिए दो और दो की करा दीजिए साझेदारी। यहाँ देखिए नाइट्रोजन के हमने गोल खोखले पाँच दिखाए, दो दो, चार, एक, पाँच। यहाँ पर इस ऑक्सीजन के छह दिखा दीजिए, दो दो, चार और एक इसके साथ साझेदारी। ऑक्सीजन के देखिए छः, दो दो, चार, एक, पाँच और एक, छः। इस नाइट्रोजन के पाँच, दो, चार, एक, पाँच। क्योंकि नाइट्रोजन और नाइट्रोजन आपस में मिल नहीं रहे तो हमने कैसे दिखा दिए? गोल खोखले। दोनों के पाँच इलेक्ट्रॉन देखिए, दो, चार और एक, पाँच। इस नाइट्रोजन के भी गोल खोखले, दो दो, चार और एक, पाँच। तो आप ये देखेंगे इन ऑक्सीजन के भी छह छह इलेक्ट्रॉन इस तरीके से दिखा दीजिए। अब इस तरीके से देखने में आपको अभी समझ में आने में भी परेशानी है। देखिए, अगर हम ऐसे सर्किल कर देते हैं तो आपको पता चल रहा है आठ इलेक्ट्रॉन इसके पूरे हो गए और आठ इलेक्ट्रॉन इस ऑक्सीजन के पूरे हो गए। दोनों नाइट्रोजन परमाणुओं के आठ आठ इलेक्ट्रॉन इस तरीके से पूरे हो गए। इस ऑक्सीजन के भी आठ इलेक्ट्रॉन इस तरीके से पूरे हो गए। इस नाइट्रोजन का अष्टक पूरा है, लेकिन ऑक्सीजन के पास दो इलेक्ट्रॉन की आवश्यकता है। इसका मतलब नाइट्रोजन इसके साथ किससे जुड़ेगा? कोऑर्डिनेट बॉन्ड से। एक इलेक्ट्रॉन पेयर दे देगा तो इसका अष्टक पूरा हो गया। और ये नाइट्रोजन भी अष्टक पूरा है, इसके पास दो इलेक्ट्रॉन की आवश्यकता है ऑक्सीजन के, तो ये भी अपना एक पेयर इसको दे देगा, अर्थात इस तरीके से। तो आप देखेंगे oxygen, nitrogen, oxygen, nitrogen, oxygen, इन दोनों के बीच में, यानी नाइट्रोजन और ऑक्सीजन जो सिरे पर हैं उनके बीच में डबल बॉन्ड है, और नाइट्रोजन के बीच में दोनों के में जो ऑक्सीजन परमाणु है वो सिंगल बॉन्ड से जुड़ा हुआ है। आप अगर नीचे बनाते हैं ऑक्सीजन परमाणु तो यहाँ पर भी नीचे ही बनाएँ, दिखाएँ, ऊपर ना दिखाएँ, ताकि ऐसा ना हो कि उसे कॉपी जांचने वाले को समझने में परेशानी हो जाए, क्योंकि कॉपी जांचने वाले को सबसे बड़ा गधा समझिए, उसको समझाना है आपको कि ये ऐसे नहीं है, ऐसे है। यदि आप ये सोच के करोगे तो आप पूरे मार्क्स मिलेंगे, और यदि आप ये सोचेंगे कि इतना तो वो जानता है या जानता होगा, तो ये आपकी गलती है। हो सकता है जानता तो वो उससे भी ज़्यादा हो, लेकिन वो उसमें कोई मीन मेख निकाल कर आपको गलत मार्किंग कर सकता है। तो ये समझिए कि आपने समझाना है उनको। समझ आ गया? ये इसकी स्ट्रक्चर होगी। अब देखिए आगे है Nitrous oxide, nitrous oxide H N O two. यहां पर देखिए, इनके नाम भी लिखते रहें साथ के साथ, जो भी हम बोलते हैं बताते हैं। H N O two nitrous oxide. Nitrous oxide में नाइट्रोजन के एक परमाणु से एक हाइड्रोजन का है, दो ऑक्सीजन के हैं। किस तरह बनाएंगे आप? नाइट्रोजन परमाणु बना दिया, इधर ऑक्सीजन परमाणु बना दिया, इधर हाइड्रोजन परमाणु बना दिया, एक ऑक्सीजन और हुआ तो उसको यहां बना दिया इस तरीके से। अब आप देखिए, नाइट्रोजन, दो ऑक्सीजन और एक हाइड्रोजन। ऑक्सीजन और हाइड्रोजन के बीच में आप एक एक इलेक्ट्रॉन की साझेदारी कर दीजिए। हाइड्रोजन को मैंने गोल ठोस करके दिखा दिया है। यहां पर देखिए ऑक्सीजन दो, दो चार, दो की करा दीजिए इसके साथ साझेदारी। तो देखिए इस ऑक्सीजन के क्रॉस वाले छह दिख रहे हैं आपको। इस नाइट्रोजन के बाहरी कोष में नाइट्रोजन के में पांच इलेक्ट्रॉन होते हैं, दो ये हो गए और एक के साथ इसकी साझेदारी दो दो चार एक पाँच और एक छः, इस तरीके से, और इसके पास ये दो इलेक्ट्रॉन और हुए। अब प्रत्येक के देख लीजिए, अपने इलेक्ट्रॉन हैं दोनों ऑक्सीजन के छः छः इलेक्ट्रॉन देखिए, ऑक्सीजन के दो चार छः अपने क्रॉस से दिखाए गए हैं। इस नाइट्रोजन के पांच इलेक्ट्रॉन, दो दो चार एक पाँच, इस ऑक्सीजन के छः, दो दो चार एक पाँच और एक छः, इस हाइड्रोजन का एक गोल ठोस। अब देखिए हाइड्रोजन को कितने चाहिए अपने बाहरी सेल में? दो पूरे हो गए। ऑक्सीजन के आठ, ये पूरे हो गए। इस ऑक्सीजन के ये आठ इलेक्ट्रॉन पूरे हो गए और इस नाइट्रोजन के ये आठ इलेक्ट्रॉन पूरे हो गए। अब Bond formula उसी तरह बना दीजिए, हाइड्रोजन ऑक्सीजन नाइट्रोजन ऑक्सीजन, ये जुड़ा हुआ है डबल बॉन्ड, ये सिंगल बॉन्ड और ये सिंगल बॉन्ड, ये Bond formula हो गया। हालांकि यदि आप इसको ऐसे पलट देंगे तो गलत वो भी नहीं है, उसमें भी नाइट्रोजन से एक ऑक्सीजन परमाणु सिंगल बॉन्ड के द्वारा और एक डबल बॉन्ड के द्वारा है, और ऑक्सीजन परमाणु जो सिंगल बॉन्ड से जुड़ा हुआ है नाइट्रोजन से, उससे हाइड्रोजन परमाणु सिंगल बॉन्ड के द्वारा है। लेकिन आप प्रयास ये करें कि बिल्कुल हूबहू इस तरह का ही। अब देखिए नाइट्रिक एसिड का H N O three, nitric acid.
इसको एक्वाफोर्टिस भी कहते हैं, सोरे का अम्ल भी इसी को कहते हैं। कई नाम होते हैं, तो जितने भी नाम आपको आया करें उनको नोट जरूर कर लिया करें। एक अच्छा तरीका है, कोई नई चीज़ आपको अगर मिलती है, नया नाम मिलता है, तो उसको हाशिए के ऊपर लिखना सीखें। आप जब भी कॉपी खोलेंगे वो आपको दिखाई दे जाएगा और आपकी वोकेबलरी बढ़ेगी, आपका ज्ञान बढ़ेगा। तो देखिए नाइट्रिक एसिड है, इसमें क्या है, नाइट्रोजन के एक परमाणु से ऑक्सीजन के तीन परमाणु और हाइड्रोजन के एक परमाणु। ऐसे समझ लीजिए ये दिखाई दे रहा है आपको। इसी में इस नाइट्रोजन से अगर हम नीचे की तरफ एक ऑक्सीजन, या तो नीचे की तरफ या इससे ऊपर की तरफ किधर भी जोड़ दें तो वो स्ट्रक्चर हो जाएगी। इसका अष्टक पूरा है, उसको दो इलेक्ट्रॉन की आवश्यकता होगी, वो अपना एक पेयर दे देगा, कोऑर्डिनेट बॉन्ड से जुड़ जाएगा। अर्थात ऐसे देखिए, ये हाइड्रोजन, ऑक्सीजन, नाइट्रोजन, ऑक्सीजन, इसके साथ ये ऑक्सीजन, इनके साथ एक एक इलेक्ट्रॉन की साझेदारी कर दीजिए। इस ऑक्सीजन की और नाइट्रोजन की दो दो इलेक्ट्रॉन की साझेदारी कर दीजिए। इस नाइट्रोजन के पाँच इलेक्ट्रॉन, दो और एक तीन, और ये बच गए तो ये इसने एक पेयर इसको दे देगा, दो, दो चार और दो छः। बना दीजिए सर्किल इस तरीके से। देखिए इसके दो इलेक्ट्रॉन पूरे, इस ऑक्सीजन का अष्टक पूरा, इस ऑक्सीजन का अष्टक पूरा और इस नाइट्रोजन का अष्टक पूरा। इसका अष्टक पूरा है, इसको दो इलेक्ट्रॉन की आवश्यकता है, तो ये अपना पेयर दे देगा, अर्थात कोऑर्डिनेट बॉन्ड से जुड़ जाएगा इस तरीके से। तो इसका Bond formula हो जाएगा हाइड्रोजन ऑक्सीजन के बीच में सिंगल बॉन्ड, ऑक्सीजन नाइट्रोजन के बीच में सिंगल बॉन्ड, और इस ऑक्सीजन से ये इस नाइट्रोजन से ऑक्सीजन परमाणु डबल बॉन्ड के द्वारा, और इस नाइट्रोजन से ऑक्सीजन परमाणु कोऑर्डिनेट बॉन्ड के द्वारा। अब देखिए इसको ऐसे बना दें या ऐसे बना दें, H O N double bond O और कोऑर्डिनेट बॉन्ड ओ, तो इसमें और इसमें कोई गलती नहीं है, दोनों स्ट्रक्चर ठीक है बिल्कुल। ऐसे समझो, अगर हम जैसे उसको समझाते हैं ना फिजिक्स में संधारित्र को, कि इसको पकड़ के हम ऐसे कर दें तो ये नीचे आ जाएगा, वो ऊपर आ जाएगा, या इसको ऐसे मोड़ दें। क्लियर हो गया? आगे समझिए।
नाइट्रिक एसिड दोनों हो गए, नाइट्रस भी और नाइट्रिक भी। अब देखिए H two S O four, H two S O four है सल्फ्यूरिक एसिड, इसे गंधक का अम्ल भी कहते हैं सल्फ्यूरिक एसिड को। किंग ऑफ एसिड्स भी इसी को कहते हैं। किसी भी देश का औद्योगिक विकास इस बात पर निर्भर करता है कि उस देश में एक साल में कितना ज़्यादा से ज़्यादा सल्फ्यूरिक एसिड की खपत होती है। जो देश सबसे ज़्यादा सल्फ्यूरिक एसिड खर्च करता है वो सबसे ज़्यादा रसायन के क्षेत्र में समृद्ध माना जाता है। तो क्या नाम है इसका? सल्फ्यूरिक एसिड भी इसी को कहते हैं, गंधक का अम्ल भी इसी को कहते हैं, और इसके अलावा क्या बताया तीसरा नाम? किंग ऑफ एसिड्स, रसायनों का, अम्लों का राजा। अम्लराज अलग चीज है, अम्लों का राजा ना कि अम्लराज। तो देखिए H two S O four में क्या होता है? ऑक्सीजन के चार परमाणु, सल्फर का एक परमाणु और हाइड्रोजन के दो परमाणु। ऐसे समझिए ये सल्फर का परमाणु है, इससे दो ऑक्सीजन परमाणु जोड़ दीजिए, इन दोनों से एक एक हाइड्रोजन परमाणु जोड़ दीजिए, दो ऑक्सीजन हुए सल्फर से, कितने हैं? चार। तो आप इस तरीके से एक नीचे कर दीजिए इसके और एक इसके ऊपर कर दीजिए। ऑक्सीजन से ही करिए स्टार्ट, क्रॉस वाले बना दीजिए सब ऑक्सीजनों के, दो दो चार, एक पाँच और एक हाइड्रोजन का ये छः। इसके साथ एक एक इलेक्ट्रॉन की साझेदारी कर दीजिए इस तरीके से। अब देखिए ऑक्सीजन के दो दो चार, एक क्रॉस वाला पाँच और एक ये छः अपने पूरे हो गए। इसका भी इसी तरह करिए, दो दो चार, एक पाँच और ये गोल ठोस हाइड्रोजन का और ये एक ये क्रॉस वाला ऑक्सीजन का। इस ऑक्सीजन के देखिए दो दो चार, दो छः, यहां पर देखिए दो दो चार और दो छः। सल्फर के बाहरी सेल में छह इलेक्ट्रॉन होते हैं, यहां पर दो दिखा दिए हमने, कितने और दिखाएं? चार। तो ये दो और ये दो। अब देखिए दोनों हाइड्रोजन परमाणुओं के इस तरीके से दो दो इलेक्ट्रॉन पूरे हो गए। ऑक्सीजन के इन दो परमाणुओं के इस तरीके से अष्टक पूरे हो गए।
देखो दोनों के छह होने चाहिए, क्रॉस वाले करके दिखाए, दो दो चार, एक पाँच और एक छह। अष्टक में जो आ रहे हैं उनको गिन लीजिए। अब सल्फर के गोल खोखले हैं, दो दो चार, एक पाँच और एक छह। इसका मतलब ये इलेक्ट्रॉन इस तरीके से सल्फर का अष्टक पूरा हो गया। किसका रह गया? इन दो ऑक्सीजन परमाणुओं का। आप देखिए, इनको हम देखेंगे तो इसके पास छह इलेक्ट्रॉन है पूरे और इसके पास अष्टक पूरा है, इसके पास छह इलेक्ट्रॉन है, इसका अष्टक पूरा है। तो जहां इस तरह की आवश्यकता होती है कौन सा बंध लगता है? कोऑर्डिनेट बॉन्ड। तो ये अपना एक पेयर इसको दे देगा और बराबर का अधिकार भी रखेगा इस तरीके से। ये अपना एक पेयर इसको दे देगा और इसका बराबर का इस पर अधिकार रखेगा। कैसे दिखाएंगे? सल्फर के एक परमाणु से इधर इधर दो ऑक्सीजन परमाणु सिंगल बॉन्ड द्वारा, ऊपर नीचे एक एक कोऑर्डिनेट बॉन्ड द्वारा, और इन दोनों ऑक्सीजन परमाणुओं से जो सिंगल बॉन्ड के द्वारा जुड़े हुए हैं, हाइड्रोजन परमाणु किसके द्वारा जुड़ेंगे? सिंगल बॉन्ड के द्वारा। ये स्ट्रक्चर होगी इनकी। नोट करिए।